अगर आप टैरो में, Occultt में अपना करियर बनाना चाहते हैं या फिर अदरवाइज भी आपका इंटरेस्ट है, आप सीखना चाहते हैं, we have a tarot certification course जिसमें A to Z about tarot आपको सीखने को मिलेगा और कैसे आप अपनी इस जर्नी को फर्दर लेकर जा सकते हैं, अपना करियर बना सकते हैं या जो भी इससे रिलेटेड आपके मन में है, आप चाहते हैं, सभी कुछ इस कोर्स में कवर्ड है। और इसी से ही रिलेटेड अगर आपके मन में कुछ सवाल हैं जिनके जवाब आपको नहीं मिल पा रहे हैं, आप मेरा फ्री ट्रेनिंग प्रोग्राम देख सकते हैं जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए पिक अ कार्ड रीडिंग। आज की पिक अ कार्ड रीडिंग का टॉपिक है फ्यूचर ऑफ दिस relationship और इस टॉपिक का सजेशन मुझे नीचे कमेंट सेक्शन से मिला था। आप लोगों ने मुझे इंस्टा पे मैसेज भी किया था और मुझे लगा बड़ा इंटरेस्टिंग सा टॉपिक है क्योंकि जो भी लोग लव relationship में होते हैं डीप डाउन उनके मन में बड़े सारे सवाल चलते रहते हैं, पता नहीं इस relationship में आगे क्या होगा, मैरिज होगी नहीं होगी, या फिर you know आगे चीज़ें कैसी रहेंगी, आपके लिए क्या गाइडेंस है, आपको क्या करना चाहिए। तो ये सभी सवाल अगर आपके मन में आ रहे हैं, आप लव relationship में हैं, तो इन सभी सवालों का जवाब आपको इस रीडिंग में मिल जाएगा। ये एक टाइमलेस रीडिंग है, जब भी भी आप इस फेज से अपनी लाइफ में गुजर रहे हैं ये रीडिंग आपके सामने आती है। इस रीडिंग में मैं फिर से कहूँगी आपके सवालों के जवाब आपको मिल जाएंगे। एंड इन्हीं सवालों के जवाब जानने के लिए इन तीनों में से एक पाइल को आपको चूज़ करना पड़ेगा। एंड पाइल सिलेक्शन के लिए हमारे पास दो ऑप्शंस हैं। First is intuitive method and the other one is alphabet. तो इंट्यूटिव मेथड के हिसाब से देखते हैं। फर्स्ट पाइल के लिए यहाँ पर वाइट एंड Black Candle है, सेकेंड पाइल के लिए Sage है एंड थर्ड पाइल के लिए जिनी का लैंप है। आपने आंखें बंद करनी है, अपने relationship को विजुलाइज करना है और जैसे ही आप आंखें खोलते हैं जो भी पाइल आपको सबसे पहले अट्रैक्ट करता है आपने उसको चूज़ कर लेना है। आपने शेप से, कलर से बायस नहीं होना है। और मैं बार-बार हर रीडिंग में कहती हूँ, बहुत ज़्यादा टाइम आपने पाइल चूज़ करने में नहीं लगाना। अगर आप इंट्यूटिवली पाइल को चूज़ कर रहे हैं, आँख खोलते ही जो पाइल सबसे पहले दिखा, जो ऑप्शन सबसे पहले दिखा, उसको चूज़ कर लें, आगे बढ़ें। यकीन मानिए आपने सही ऑप्शन चूज़ किया है। एंड अगर आपको इंट्यूटिव मेथड डिफिकल्ट लगता है, आपके नेम का फर्स्ट अल्फ़ाबेट क्या है उसके अकॉर्डिंगली भी आप पाइल को चूज़ कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर फर्स्ट पाइल के लिए हमारे पास A D G J M P S V Y, यानी कि अगर आपका नाम का फर्स्ट अल्फ़ाबेट इनमें से एक है A D G J M P S V Y, तो आपके लिए पाइल वन है। और अगर आपका नाम B E H K N Q T W Z से शुरू होता है, यानी कि फर्स्ट अल्फ़ाबेट आपका नाम का इनमें से एक है B E H K N Q T W Z, तो आपके लिए पाइल टू है। और अगर आपका नाम C F I L O R U X से शुरू होता है, आपके लिए पाइल थ्री है।
आई होप कि आपने पाइल चूज़ कर लिया है और अगर नहीं किया है आप वीडियो को पॉज कर सकते हैं। You can take your own time in choosing the pile और मैं इसके बाद आपको आपकी रीडिंग में मिलूंगी। देखते हैं कार्ड्स क्या कहते हैं, आपके relationship का क्या फ्यूचर है। अगर आपने पाइल वन यानी कि वाइट एंड Black Candle को चूज़ किया है या फिर आपके नाम का first letter A D G J M P S V Y से शुरू होता है तो ये रीडिंग आपके लिए है। और चलिए देखते हैं पाइल वन कार्ड्स क्या कहते हैं, आपके relationship में आगे क्या होने वाला है, इस love life का क्या फ्यूचर है। तो आगे बढ़ने से पहले एक नज़र पीछे मुड़कर देखेंगे, देखेंगे कि पास्ट में आप दोनों के relationship में क्या हो रहा था। और पास्ट के लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं nine of swords and death. और ये दोनों ही कार्ड्स कहते हैं कि पीछे आप दोनों के बीच में कुछ इश्यूज, कुछ मसले रह रहे थे। और देखिए ये इश्यूज, ये मसले सबके लिए डिफर करेंगे, लेकिन नाइन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड बहुत क्लियरली कहता है कि आप दोनों ही या आप दोनों में से कोई एक बहुत फिक्र कर रहे थे, बहुत टेंशन ले रहे थे, बहुत एक नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड रह रहा था। हो सकता है कि नींद भी अच्छे से ना आ रही हो, रातों को जाग रहे हों। और देखिए फिर से कहूँगी रीज़न सबके लिए डिफर करेगा, लेकिन डेथ का कार्ड कहता है कि लिटरली कुछ के लिए हो सकता है कि ये relationship एंड हुआ या फिर किसी चीज़ की एंडिंग आप दोनों ने की या फिर करना चाहा। आप देखिए ये एंडिंग भी सब पाइल वन के लिए डिफर करेगा, लेकिन बहुत एक जैसे बोलते हैं ना क्लिंगी वाली energies रही होंगी। या तो आपने पार्टनर की कुछ बातों को बहुत पकड़ कर खींचा होगा या आपके पार्टनर की ऐसी energies रही होंगी। जब मैं कहती हूँ बातों को पकड़ कर खींचा, मतलब लेटिंग गो वाली energies नहीं आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक कर पाए। हो सकता है जो भी सिचुएशन थी, सर्कमस्टांसेस थे, उसमें से किसी चीज़ को let go करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है इस relationship को let go करने की बहुत ज़रूरत थी। और यहाँ पे let go का मतलब ये नहीं है कि एंड करने की ज़रूरत थी। कभी-कभी होता है ना, हमें थोड़ा सा एक स्पेस अपने लिए रखनी चाहिए या फिर थोड़ा सा गैप देना चाहिए, एक टेम्पररी दूरी बीच-बीच में बनानी चाहिए ताकि relationship में वो अट्रैक्शन, relationship में वो एक you know passion रहे एक दूसरे के लिए। वो आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक नहीं कर पाए। बहुत जैसे बोलते हैं ना ओवर अटैचमेंट, ओवर टाइटली किसी चीज़ को, किसी बात को या फिर एक दूसरे को, आप दोनों में से किसी एक ने दूसरे जन को पकड़ा, जिसकी वजह से बहुत इश्यूज मसले हुए। और डीपर लेवल के लिए देखिए ड्रीमिंग एंड सोल कॉन्ट्रैक्ट के कार्ड कहते हैं कि बहुत हो सकता है कि आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक ने सपने देखे इस relationship को लेकर। ड्रीमिंग के कार्ड में लिखा हुआ है ड्रीम्स, फैंटेसीज, हाई होप्स। तो हो सकता है कि बहुत हाई होप आपकी आपके पार्टनर से या पार्टनर की आपसे थी और वो कहीं उस तरीके से आपकी उम्मीदें नहीं पूरी हो पाई, इसलिए बहुत फिक्र करी, इसलिए you know बहुत टाइटली चीज़ों को पकड़ा। सोल कॉन्ट्रैक्ट का कार्ड कहता है शायद आप दोनों ने एक दूसरे से कोई प्रॉमिस किया, कोई वादा किया, या आप दोनों में से किसी एक ने दूसरे जन से प्रॉमिस किया, वो प्रॉमिस नहीं रख पाए। और हैंड ऑफ कार्ड्स का कार्ड कहता है कि आप दोनों यहाँ पाइल वन आपके लिए ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है क्योंकि ये रीडिंग आप देख रहे हैं। आउट ऑफ द वे जाके काफ़ी सारी चीज़ें करी। देखिए इस कार्ड में लिखा हुआ है take a risk, being strategic options, not showing hand gambling. तो कहीं होता है ना कि रिस्क बहुत लेने की ज़रूरत है और बहुत डिफ़िकल्ट कोई चीज़ थी relationship से रिलेटेड और आप फिर भी डरे नहीं, आपने वो रिस्क लिया, आप आउट ऑफ द वे गए, कुछ चीज़ें पॉसिबल नहीं थी तो भी आपने पॉसिबल करी, यानी कि अपनी तरफ से बहुत ज़्यादा इस relationship को दिया, बहुत ज़्यादा किया, इसलिए बहुत फिक्रमंद हुए, टेंशन स्ट्रेस ली। और कॉफ़ी कप का कार्ड कहता है कि आप दोनों के बीच में पीछे बहुत डिस्कशंस, बहुत बातचीत भी इस चीज़ को लेकर हुई और शायद इसीलिए अगर हम करंट सिचुएशन देखें, सेवन ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि जो भी डिस्ट्रैक्शंस या जो भी इश्यूज आपके relationship को ख़राब कर रहे थे, हो सकता है कि अगेन मैं कहूँगी आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक ने डिसाइड किया कि उनको हटा के हम क्या चाहते हैं उसके ऊपर फोकस करें। तो कहीं पीछे अगर कोई डिसीजन, कोई चॉइस लेने की ज़रूरत थी, आप दोनों में से कोई एक नहीं ले पा रहे थे, तो अभी कहीं वो डिसीजन, वो चॉइस लेना चाह रहे हैं और कहीं फिर से कहूँगी जो भी डिस्ट्रैक्शंस हैं उनको हटाते हुए दिख रहे हैं, उनको कहीं साइड पे रखते हुए दिख रहे हैं। द सोर्ड एंड रोज़ का कार्ड कहता है कि एक क्लैरिटी लाना चाह रहे हैं या फिर आ रही है। देखिए इस कार्ड में लिखा हुआ है क्लैरिटी, ट्रूथ, रिवोल्यूशन और फोर्स, ऑनर, प्रोटेक्शन, पावर। तो कहीं फिर से मैं कहूँगी नटशेल में इस कार्ड का मतलब यही है कि जो भी कंफ्यूजन पीछे रह रही थी या जो भी चीज़ें परेशान कर रही थी, बॉदर कर रही थी, उनको साइड पे रख के बहुत ही क्लियरली या क्लैरिटी के साथ चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। और देखिए लीगल का कार्ड यहाँ पे एक दो चीज़ें कहता है। इस कार्ड में पहले पढ़ लेते हैं क्या लिखा है। इसमें लिखा है court will impact this relationship. अब कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कोई कोई लीगल इशू आप दोनों के बीच में है। अब आपको पता होगा क्योंकि आपका relationship है तो उसकी वजह से आपका relationship खराब हो सकता है। और अगर कोई लीगल इशू नहीं चल रहा है तो यहाँ पे देखिए लीगल मीन्स you know ये भी होता है कि आपकी फैमिली नहीं मान रही है। इलीगल का मतलब ये होता है कि आप छुप के कोई चीज़ कर रहे हैं। अब यहाँ पर कोर्ट से छुप के कर रहे हैं क्योंकि ये relationship की रीडिंग है, तो हो सकता है फैमिली से या सोसाइटी इस चीज़ को नहीं एक्सेप्ट कर रही है, सोसाइटी इस चीज़ को नहीं एक ग्रीन सिग्नल दे रही है, अप्रूव कर रही है। तो कहीं ये सोसाइटी, घर के बड़े या बोलते हैं ना ऑफिशियल तरीके से चीज़ों को नहीं कर पा रहे हैं, इसकी वजह से आपका relationship इम्पैक्ट हो रहा है, या फिर लीगल मीन्स कोर्ट जस्टिस कहीं सच के लिए भी बोला जाता है, यानी कि सच को भी रिप्रेजेंट करता है। नॉर्मली लोग कोर्ट में जाते हैं अपना you know जो भी उनके साथ गलत हुआ है उसके लिए न्याय मांगने के लिए। तो कहीं बहुत लॉजिकली चीज़ों को आप दोनों डील कर रहे हैं या फिर करना चाह रहे हैं। हो सकता है कि अभी हाल फिलहाल ऐसी सिचुएशन है जहाँ पे आप दोनों में से किसी एक को या आप दोनों को लग सकता है भाई बहुत इमोशनल नहीं होना है, बहुत सेंटिमेंटल नहीं होना है, अब थोड़ा सा माइंड से चीज़ों को डील करना है, अब थोड़ा सा हर चीज़ के प्रोज एंड कॉन्स को वे करना है और जो सच है उसको सच की तरह देख के चीज़ों को डील करना है। ये आप लोगों की अभी करंट energies रह सकती है। अब देखते हैं इस relationship में फ्यूचर क्या हो रहा है। तो जो टॉपिक है उसका जवाब अब मैं आपको देने वाली हूँ। और यहाँ पे देखिए सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है Cupid's arrow. Have faith, love is coming, surprise invitation, meeting और हेजिटेशन। तो देखिए क्यूपिड्स एरो का कार्ड एक चीज़ बहुत क्लियरली कहता है कि आप दोनों के मसले किसी लेवल पे सॉर्ट आउट होते हुए दिख रहे हैं, यानी कि आपका ब्रेकअप नहीं हो रहा है। अगर पीछे ब्रेकअप हुआ है तो चीज़ें बेहतर हो सकती हैं, बेटर हो रही हैं एक दोनों के लिए, आप एक दूसरे के लिए आप दोनों ही प्यार मोहब्बत महसूस कर सकते हैं। और देखिए यहाँ पे डिवाइन फेमिनिन का कार्ड कहता है कि जो भी फीमेल है उनकी तरफ से ज़्यादा एक एफर्ट रह सकता है। और एट ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है कि बहुत एक डेडिकेशन डिवोशन के साथ आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक एफर्ट कर रहे हैं और मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक चीज़ों से रिलेटेड अगर कोई इशू या उसकी वजह से इश्यूज आप दोनों के बीच में हो रहे हैं तो उसके ऊपर भी आप लोग वर्क करते हुए दिख रहे हैं। यहाँ पे ड्रैगन फ्लाई का कार्ड कहता है be light hearted, finding out things coming in light, always adapt, change, heal. तो देखिए जो भी इश्यूज मसले थे पीछे उनकी कहीं किसी लेवल पे हीलिंग हो रही है। लाइट इज कमिंग मतलब जो भी चीज़ें जैसे अभी हमने देखा कि सच से वाकिफ़ होना चाह रहे हैं, क्लैरिटी के साथ चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, तो एक क्लैरिटी आती हुई दिख रही है। लेटिंग गो का कार्ड कहता है कि पीछे जैसे मैंने आपको भी बताया बहुत क्लिंगी हो रहे थे आप दोनों एक दूसरे के लिए या फिर किसी चीज़ के लिए, किसी बात को लेकर, तो वो एक लेटिंग गो वाली energies भी आती हुई दिख रही हैं। जिन चीज़ों को पीछे नहीं लेट गो कर पा रहे थे, जिसकी वजह से relationship में इश्यूज हो रहे थे। अब देखिए यहाँ पे लेटिंग गो का मतलब ये भी हो सकता है कि आपका कोई फैमिली मेम्बर नहीं इस relationship को अप्रूव कर रहा था, आप उसको नहीं लेट गो कर पा रहे थे, या पार्टनर का फैमिली मेम्बर नहीं अप्रूव कर रहा था, या हमारा कोई बिलीफ सिस्टम था, हमारा डर था किसी चीज़ को लेकर, हम उसको बहुत टाइटली पकड़ कर बैठे हुए थे, या पार्टनर ने कुछ कह दिया, तो एंडलेस चीज़ें हो सकती हैं जिनको पाइल वन आप या आपके पार्टनर लेट गो नहीं कर पा रहे थे, जिसकी वजह से इश्यूज हो रहे थे, तो कहीं फ्यूचर में उसको भी लेट गो करते हुए दिख रहे हैं। और टेम्परेंस का कार्ड एक बैलेंस की बात करता है, रिकंसीलिएशन की बात करता है, तो डेफिनेटली रिकंसीलिएशन आप लोगों के बीच में होता हुआ दिख रहा है। चीज़ें किसी लेवल पे रिजॉल्व होती हुई दिख रही हैं। पीछे अगर एक एक्सट्रीम energies थी एक्सट्रीम लव भी हो सकता है, एक्सट्रीम गुस्सा भी हो सकता है, जो भी एक्सट्रीम energies थी, कहीं एक बैलेंस आप दोनों के बीच में आता हुआ दिख रहा है। ये कार्ड यूनियन को भी रिप्रेजेंट करता है, तो यूनियन होता हुआ दिख रहा है। और सबसे बड़ी चीज़, जो मसले इस relationship को ख़राब कर रहे हैं वो किसी लेवल पे या तो रिजॉल्व हो रहे हैं, और पीछे अगर आप दोनों के बीच में डिस्टेंस था, हमने डेथ के कार्ड में देखा, हो सकता है कि ब्रेकअप भी हुआ हो या फिर किसी चीज़ की एंडिंग हुई हो, तो रिकंसिलिएशन भी आप दोनों के बीच में होता हुआ दिख रहा है। अब देखिए, ये तो हमने देखा कि फ्यूचर क्या होगा इस relationship का। और जब भी, भी आप ये रीडिंग देख रहे हैं, फॉर एग्जांपल आप साल बाद देख रहे हैं, उस पॉइंट ऑफ टाइम से नेक्स्ट सिक्स टू एट मंथ्स के लिए ये रीडिंग आपके लिए वैलिड है। और अब हम देखें कि शादी होगी नहीं होगी, अगर आप लोग लव अफेयर में हैं या अदरवाइज भी क्या एक आउटकम होगा, तो देखिए बहुत clearly ace of swords reverse का कार्ड कहता है कि चैलेंजेस हो सकते हैं इस relationship में, और चैलेंजेस सबके लिए डिफर करेंगे। लेकिन यहाँ पे देखिए साथ के लिए साथ ही इनसिक्योरिटीज़ के कार्ड में लिखा हुआ है low self esteem, self doubt. तो कहीं कंप्लीट ट्रस्ट आप दोनों एक दूसरे के ऊपर या खुद के ऊपर नहीं कर पा रहे हैं और बहुत इनसिक्योरिटीज़ हैं। तो डीपर लेवल के लिए अगर हम देखें, जो एक चीज़ इस relationship को ख़राब कर रही है वो इनसिक्योरिटीज़ हैं, और इनसिक्योरिटीज़ से लड़ाई करके इनको ओवरकम करने की ज़रूरत है, इस पे जीत लाने की ज़रूरत है। क्योंकि यहाँ पे एस ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि आप दोनों में से कोई एक बहुत जल्दी नेगेटिव हो जाते हैं और बहुत लॉजिकली हर चीज़ को एनालाइज करते हैं, बहुत एनालिटिकल हो जाते हैं और बहुत ज़्यादा ही you know दिमाग से या माइंड से चीज़ों को डील कर रहे हैं, और इसी वजह से शायद बहुत इनसिक्योरिटीज़ हो रही हैं और इसी वजह से आउटकम इसका वो नहीं होगा जो आप लोग चाहते हैं, या फिर मैं ऐसे कहूँगी आउटकम आप दोनों का साथ होने का नहीं हो सकता है। But at the same time tarot is for guidance. तो आप अगर इस रीडिंग से गाइडेंस ले, अपनी इनसिक्योरिटीज़ से लड़ाई करके, फाइट करके उनको ओवरकम करें, तो इस relationship को बेटर कर सकते हैं, जो चाहते हैं उसको अचीव कर सकते हैं, क्योंकि रिकंसिलिएशन तो आप लोगों का होता हुआ दिख ही रहा है। और फिर से एस ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है जो भी नेगेटिव एनर्जी है उससे फाइट करने की ज़रूरत है, जो कि आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक नहीं कर पा रहे हैं। और अगर आपने अपनी नेगेटिविटीज़, इनसिक्योरिटीज़ या जो भी आपका माइंड कह रहा है उससे फाइट किया, तो चीज़ों को आप बेहतर कर पाएंगे। एंड यहाँ पे गोल्ड का कार्ड कहता है you don't need someone else to fix you. तो देखिए एक दो मतलब है इस कार्ड के। सबसे पहली चीज़ जो हमारी इनसिक्योरिटीज़ है ना, वो कोई और नहीं ठीक कर सकता है, वो कोई और नहीं क्लियर कर सकता है, क्योंकि सामने वाला जो मर्जी कर ले, जब तक हम अपने आप को नहीं समझाएंगे या हम अपनी सेल्फ टॉक को पॉजिटिव नहीं करेंगे, हम अपनी इनसिक्योरिटीज़ को पॉजिटिव थिंकिंग के साथ नहीं रिप्लेस करेंगे, हमारी इनसिक्योरिटीज़ नहीं जाएंगी, हमारा फियर, हमारी नेगेटिव थिंकिंग नहीं जाएगी। मतलब सामने वाला बहुत अच्छा भी हो सकता है, लेकिन अगर आपने काले रंग के सनग्लासेस पहने हुए हैं ना, आपको काला ही दिखेगा, आप अच्छा देख भी नहीं पाएंगे। ये आपके पार्टनर के लिए भी एप्लीकेबल है, मैं सिर्फ यहाँ पे एग्जांपल दे रही हूँ। और दूसरी चीज़, बहुत ज़्यादा इमोशनली मेंटली किसी के ऊपर भी ना डिपेंड करें, ठीक है। तो जितना आप इंडिपेंडेंटली चीज़ों को करेंगे, इंडिपेंडेंटली का मतलब ये नहीं है कि अब पार्टनर की हमने हेल्प ही नहीं लेनी है, क्योंकि वो भी एक हेल्दी relationship नहीं है। Relationship का मतलब ही ये होता है कि हम उनकी चीज़ों में इन्वॉल्व हों, हेल्प करो, वो हमारी चीज़ों में इन्वॉल्व हों, हेल्प करें। लेकिन जब हम बहुत इमोशनली स्पेशली डिपेंडेंट हो जाते हैं पार्टनर के ऊपर, या हम ओवर डिपेंडेंट हो जाते हैं, तो वो ज़रूर प्रॉब्लम्स क्रिएट करता है, उस चीज़ का ख्याल रखें। तो ये था पाइल वन आप लोगों की रीडिंग, और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। अगर आपने पाइल टू यानी कि सेज को चूज़ किया है, या फिर आपके नेम का first letter B E H K N Q T W Z से शुरू होता है, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और चलिए देखते हैं पाइल टू की कार्ड्स क्या कहते हैं, आपके relationship में आगे क्या होने वाला है, आपकी love life का क्या फ्यूचर है। तो आगे बढ़ने से पहले एक नज़र पीछे मुड़कर देख लेते हैं, यानी कि आपके, आप दोनों के बीच में पास्ट में क्या हो रहा था उसको देख लेते हैं। तो पास्ट के लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स हैं page of pentacles and seven of pentacles, और ये दोनों ही कार्ड्स कहीं मनी के कार्ड्स हैं, मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों को रिप्रेजेंट करते हैं। तो हो सकता है कि आप दोनों का फोकस करियर प्रोफेशनल फ्रंट पे या तो ज़्यादा था, या फिर बहुत रियलिस्टिक प्रैक्टिकल तरीके से आप लोग चीज़ों को डील करना चाह रहे थे, या फिर आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक ने पॉज लिया फ्यूचर कोर्स ऑफ एक्शन के बारे में सोचने के लिए, क्या you know decision, क्या चॉइस इस relationship से रिलेटेड लेनी चाहिए उसके बारे में सोचने के लिए। मैं ये बिल्कुल भी नहीं कह रही हूँ कि आप दोनों के बीच में ब्रेकअप हुआ, आप दोनों का relationship एंड हुआ। मैं सिर्फ और सिर्फ ये कह रही हूँ कि थोड़ा सा स्लो हुई चीज़ें या फिर थोड़ा सा पॉज आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक ने लेना चाहा। रीज़न सबके लिए डिफर करेगा, लेकिन सेवन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है फ्यूचर की प्लानिंग, फ्यूचर में क्या कोर्स ऑफ एक्शन लें, क्या डिसीजन लें, क्या चॉइस लें, उसके बारे में सोचने के लिए। होता है ना कभी-कभी हम अपने आप को क्रॉस रोड्स पे पाते हैं और जहाँ पे हमारे लिए बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है ये सोचना कि भाई अब इस पॉइंट ऑफ टाइम से या फिर जिस भी मकाम में अभी हैं हम अपनी ज़िंदगी के, उसमें से आगे हमें किस दिशा में जाना है, हमें आगे किस डायरेक्शन में जाना है। तो कहीं ऐसी सी energies आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक की रही होंगी। स्टैब्ड इन बैक का कार्ड कहता है या तो आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक का रिलेशनशिप्स को लेकर पास्ट एक्सपीरियंस इतना अच्छा नहीं रहा, आप दोनों में से किसी एक के साथ चीटिंग हुई, आप दोनों में से किसी एक के साथ धोखाधड़ी हुई और वही एक रीज़न भी रह सकता है कि थोड़ा प्रैक्टिकल, थोड़ा रियलिस्टिक होके चीज़ों को डील कर रहे हैं, या फिर कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि करंट पार्टनर ने कहीं किसी लेवल पे you know cheat किया। Cheat is a very very strong word, मतलब उतने फेयर नहीं रहे, कहीं उनकी कोई बातें आपको हर्ट करी, उनकी किसी चीज़ से आपको तकलीफ़ हुई और कहीं इसीलिए भी आप दोनों या आप पाइल टू थोड़ा प्रैक्टिकल रियलिस्टिक होकर चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। मिरर का कार्ड कहता है थोड़ा सा, फिर से मैं कहूँगी चीज़ों को अच्छे से समझना चाह रहे हैं, थोड़ा सा एक you know होता है ना कि हम रिफ्लेक्ट करना चाहते हैं पॉज करके कि भाई क्या हम जो कर रहे हैं वो ठीक है, हमें ऐसे करना चाहिए, हमें ऐसे नहीं करना चाहिए। तो इस तरीके की energies रह रही हैं। स्पाइस इट अप का कार्ड कहता है कि डीपर लेवल के लिए अगर हम देखें, आप दोनों ही relationship को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाह रहे हैं, पॉजिटिव चेंजेस इस relationship में चाह रहे हैं, लेकिन जो भी डीप डाउन की डिज़ायर है सरफेस लेवल पे काफ़ी प्रैक्टिकल रियलिस्टिक होकर चीज़ों को डील कर रहे हैं। Internet, social media, dating apps का कार्ड कहता है या तो आप दोनों ही पीछे डेटिंग ऐप्स में थे, या फिर देखिए हमने देखा back backed in the stab का कार्ड चीटिंग की बात करता है, हर्ट की बात करता है, तो हो सकता है पाइल टू आप या आपके पार्टनर के लिए ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है। आपके साथ relationship में होते हुए और लोगों के साथ डेटिंग ऐप्स में भी कनेक्टेड थे, इंटरनेट के थ्रू किसी और के साथ भी कनेक्टेड थे और ये चीज़ आपको बहुत हर्ट करी और शायद इसीलिए आपने हो सकता है पाइल टू एक पॉज लिया है, चीज़ों को अच्छे से समझना चाह रहे हैं। और मिरर का कार्ड कहीं you know फिर से मैं कहूँगी थोड़ा सा रिफ्लेक्ट करने की बात करता है, थोड़ा सा और ज़्यादा चीज़ों को समझने की बात करता है। और अभी हम करंट सिचुएशन आप दोनों के बीच में देखें तो जस्टिस रिवर्स का कार्ड देखिए एक दो चीज़ें कहता है। सबसे पहली चीज़ डिसीजन चॉइस लेने की ज़रूरत है, जो कि आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक नहीं ले पा रहे हैं और बहुत लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ माइंड से चल रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि पाइल टू आपको लग रहा है कि भाई सिचुएशन सर्कमस्टांसेस या तो फेयर नहीं रहे या फिर आपके पार्टनर आपके साथ फेयर नहीं रहे, या आपको खुद भी ऐसा लग सकता है, या मैं ऐसा कहूँगी कुछ पाइल टू को भी ऐसा लग सकता है कि वो इस relationship में इतने फेयर नहीं रहे, वो इस relationship में उस तरीके से you know honest नहीं रहे। अब ऑनेस्टी का मतलब literally you know third party या लव ट्रायंगल नहीं होता। कभी-कभी हमने अनजाने में झूठ बोला या फिर उतना टाइम एनर्जी पार्टनर को नहीं दी तो भी हमें लगता है कि हम उस तरीके से फेयर नहीं रहे। तो जस्टिस रिवर्स का कार्ड इनजस्टिस की बात करता है, वो आपको भी लग सकता है पाइल टू, या कुछ पाइल टू को लग सकता है कि वो इतने फेयर नहीं रहे, या कुछ पाइल टू के को पार्टनर की तरफ से लग सकता है कि पार्टनर उतने फेयर नहीं रहे, या फिर जस्टिस कहीं डिसीजन चॉइस लेने की बात करता है तो वो लेना चाह रहे हैं लेकिन बहुत लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं, हर चीज़ के प्रोज एंड कॉन्स को समझना चाह रहे हैं। तो ये तो हो गई सरफेस लेवल की एनर्जीज की सरफेस लेवल पे ऐसी सिचुएशन है। और फिर से कहूँगी सरफेस लेवल पे जो भी सिचुएशन हो, डीपर लेवल के लिए पैशन एंड यूनियन का कार्ड कहता है कि आप दोनों ही एक दूसरे से कनेक्ट करना चाह रहे हैं, आप दोनों ही बहुत ज़्यादा एक दूसरे के लिए पैशनेट हैं, बहुत लविंग केयरिंग एनर्जीज हैं। यूनियन के कार्ड को एक बारी पढ़ लेते हैं क्या लिखा हुआ है। प्रपोजल, लिविंग टुगेदर, मैरिज। तो कहीं देखिए एंगेजमेंट चाह रहे हैं, मैरिज चाह रहे हैं, लिविंग चाह रहे हैं, दूसरे जन को प्रपोज करना चाह रहे हैं। पैशन के कार्ड में लिखा हुआ है इनसेन केमिस्ट्री। तो आप लोगों को ऐसा लग सकता है कि आप दोनों के बीच में बहुत ज़बरदस्त केमिस्ट्री है, like each other equally having fun. तो देखिए अब इन तीनों कार्ड्स को अगर हम कंबाइन करें तो डीपर लेवल के लिए बहुत ज़बरदस्त एक केमिस्ट्री है, बहुत ज़बरदस्त एक पैशनेट लविंग केयरिंग एनर्जीज हैं और कहीं यूनियन चाह रहे हैं लेकिन सरफेस लेवल पे डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं, चॉइस नहीं ले पा रहे हैं। कहीं हो सकता है कुछ चीज़ें फेयर ना रही हों, कुछ चीज़ें ठीक ना रही हों, बहुत ज़्यादा उनके बारे में सोच रहे हैं। अब देखते हैं कि फ्यूचर में क्या होगा, उसके बाद हम देखेंगे फाइनल आउटकम क्या होगा एंड आपके लिए क्या गाइडेंस है। तो देखिए अगर मैं नेक्स्ट सिक्स टू एट मंथ्स जिस पॉइंट ऑफ टाइम से आप ये रीडिंग देख रहे हैं, मतलब अगर आप आज से साल बाद देख रहे हैं तो उस टाइम से नेक्स्ट सिक्स टू एट मंथ्स, अगर आप अभी देख रहे हैं तो इस टाइम से नेक्स्ट सिक्स टू एट मंथ्स, तो जब भी, भी आप ये रीडिंग देख रहे हैं उससे नेक्स्ट सिक्स टू एट मंथ्स बहुत ग्रेट नहीं रहते हुए दिख रहे। देखिए मैं ये नहीं कह रही हूँ कि कुछ गलत हो रहा है, but yes on and off चीज़ें रहती हुई दिख रही हैं। और एक जो रीज़न मुझे दिख रहा है आप दोनों के बीच में इश्यूज़ का कि आप लोग बहुत लॉजिकल, या आप दोनों में से कोई एक भी हो सकता है, बहुत लॉजिकल बहुत प्रैक्टिकल हो रहे हैं, कहीं मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों को ज़्यादा अहमियत दे रहे हैं, मनी पैसे को ज़्यादा अहमियत दे रहे हैं। ये एक रीज़न ज़्यादा आप दोनों के बीच में इश्यूज मसलों का रहता हुआ दिख रहा है। क्योंकि देखिए अगर मैं राइडर वैट के फाइव कार्ड्स में से देखूं तो थ्री कार्ड्स जो हैं वो मनी पैसे के हैं और एक कार्ड कहीं लॉजिकली चीज़ों को डील करने का है। तो इमोशंस, फीलिंग्स, सेंटिमेंट्स कहीं सरफेस लेवल के लिए मिसिंग रहती हुई दिख रही हैं। मैंने बहुत क्लियरली बोला सरफेस लेवल के लिए, क्योंकि डीपर लेवल के लिए तो बहुत ज़बरदस्त एक दूसरे के लिए पैशनेट एनर्जीज हैं, कनेक्शन आप लोग महसूस करते हैं, बहुत एक एंथुजियाज्म एक्साइटमेंट है, लेकिन सरफेस लेवल के लिए या तो एक्सप्रेस नहीं कर रहे हैं या वो कन्वे नहीं हो पा रहा है या किसी लेवल पे ये चीज़ें मिसिंग रहती हुई दिख रही हैं। एंड अगेन फ्यूचर देखें तो यहाँ पे सरफेस लेवल के लिए किंग ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल रियलिस्टिक हो रहे हैं। हर्मिट रिवर्स का कार्ड कहता है कि एक स्पेस चाह रहे हैं, एक अकेलापन चाह रहे हैं या फिर महसूस कर रहे हैं और बहुत एक्टिवली चीज़ों में आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक नहीं इन्वॉल्व हो रहे हैं, या फिर जितने एक्शन इनिशिएटिव्स लेने की ज़रूरत है उतने एक्शन इनिशिएटिव्स आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक नहीं ले रहे हैं। डीपर लेवल के लिए अबंडेंस एंड हार्ट विद अ की का कार्ड कहता है कि जो भी सरफेस लेवल के लिए हो रहा हो, मन ही मन एक दूसरे के लिए बहुत प्यार मोहब्बत महसूस कर रहे हैं। हार्ट विद अ की का कार्ड कहता है welcoming love, meeting the one, open your heart, getting together perfect. तो देखिए गेटिंग टुगेदर का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि आप दोनों साथ हैं, मुझे ब्रेकअप नहीं दिख रहा है, मुझे you know आप दोनों अलग नहीं होते हुए दिख रहे हैं। अबंडेंस का कार्ड कहता है कीप अ पॉजिटिव माइंडसेट। तो यहाँ पे ये कार्ड आपको गाइडेंस दे रहा है, थोड़ा सा एक पॉजिटिव माइंडसेट रखें, manifest exactly what you want. थोड़ा सा अगर आप ग्रैटिट्यूड प्रैक्टिस करते हैं, पॉजिटिव चीज़ें पार्टनर में देखते हैं, relationship में देखते हैं, तो जो आप चाहते हैं उसको आप मैनिफेस्ट कर पाएंगे। यहाँ पे ग्रोथ का कार्ड भी कहीं relationship चेंज एंड ग्रोथ की बात करता है, यानी कि relationship में पॉजिटिव चेंजेस आ रहे हैं और relationship ग्रोथ की तरफ बढ़ता हुआ दिख रहा है, पॉजिटिविटी की तरफ बढ़ता हुआ दिख रहा है। ऑपोजिट्स अट्रैक्ट का कार्ड भी बहुत ही क्लियरली कहता है कि बहुत ज़बरदस्त एक कनेक्ट आप दोनों के बीच में है, बहुत ज़बरदस्त एक पैशनेट एनर्जीज डीपर लेवल के लिए या मन ही मन है, लेकिन सरफेस लेवल के लिए उतने एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं, नहीं ले पा रहे हैं, बहुत प्रैक्टिकल हो रहे हैं, रियलिस्टिक हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं और यस थोड़ा लॉजिकल ज़्यादा हो रहे हैं। तो इन energies को अगर आप चेक करते हैं तो आने वाले सिक्स टू एट मंथ्स को आप बेटर कर पाएंगे, क्योंकि देखिए यहाँ पे आउटकम के लिए सन का कार्ड है। Sun is again a very very positive card और इसके साथ में देखिए सनफ्लावर तो नहीं है बट जो भी फ्लावर्स हैं हैप्पीनेस लिखा हुआ है, तो ये दोनों कार्ड्स एकदम से सेम मीनिंग है और ये दोनों ही कार्ड हैप्पीनेस जॉय की बात करते हैं और ये दोनों ही कार्ड्स कहते हैं कि जो भी नेक्स्ट थ्री टू फोर मंथ्स या फाइव टू सिक्स मंथ्स में हो, अल्टीमेटली फाइनली आप दोनों साथ में रहते हुए दिख रहे हैं, आप दोनों का यूनियन होता हुआ दिख रहा है, मैरिज अगर चाहते हैं मैरिज होती हुई दिख रही है, एक आप दोनों के relationship में बहुत ज़बरदस्त हैप्पीनेस जॉय रहती हुई दिख रही है। एंड अब आपके लिए गाइडेंस देखिए तो यहाँ पे फिनिक्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है how is that for a happily ever after. तो देखिए कहीं तीनों ही कार्ड सेम चीज़ कहते हैं कि, अ, हैप्पीनेस है, जॉय है अल्टीमेटली आप दोनों के relationship में। और यहाँ पे देखिए गाइडेंस का कार्ड एक और चीज़ कहता है कि जो भी छोटी-मोटी चीज़ें हैं, प्रॉब्लम्स हैं, उनसे ऊपर उठें, उनसे you know थोड़ा सा, अम, फिर से मैं कहूँगी कि उठें, उनमें ही ना बैठे रहें या फिर छोटी-छोटी चीज़ों को ना देखें, छोटी-छोटी बातों को ना पकड़ें, जो अच्छी चीज़ें हैं उसको देखें, एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड रखें, तो आप नेक्स्ट सिक्स टू एट मंथ्स को भी बेटर कर पाएंगे और आउटकम तो है ही है बढ़िया, तो अल्टीमेटली चीज़ें तो ठीक-ठाक आप लोगों के बीच में रहती हुई दिख रही हैं। तो ये था पाइल टू आप लोगों के लिए रीडिंग, और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।
अगर आपने Pile 3 यानी कि जिनी के लैम्प को चूज़ किया है या फिर आपके नाम का first letter C F I L O R U X में से एक है तो ये रीडिंग आपके लिए है। और चलिए देखते हैं Pile 3 की कार्ड्स क्या कहते हैं, आपके relationship में आगे क्या होने वाला है, इस love life का क्या फ्यूचर है। तो आगे बढ़ने से पहले एक नज़र पीछे मुड़कर देखेंगे, यानी कि देखेंगे कि पास्ट में आप दोनों के बीच में क्या हो रहा था। और पास्ट के लिए देखें तो यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिखता है अनकंडीशनल लव, और ये कार्ड कहता है जो भी आप दोनों के बीच में पास्ट में हो रहा था, अभी हो रहा है या फिर फ्यूचर में होगा, अनकंडीशनल लव का कार्ड कहता है कि एक दूसरे के लिए बहुत ही अनकंडीशनल लव आप दोनों के बीच में है, बहुत एक प्योर, बहुत एक सच्चा प्यार आप दोनों के बीच में था, है और रहता हुआ दिख रहा है। यहाँ पे देखिए इस कार्ड में लिखा हुआ है this love knows no bound. तो हो सकता है कि या तो आपने, आपके पार्टनर ने, आप दोनों ने ही एक दूसरे से बेपनाह प्यार किया, जहाँ पे कोई सीमा नहीं थी, जहाँ पे किसी भी चीज़ की कोई लिमिट नहीं थी। और यहाँ पे ग्रीफ एंड सैडनेस का कार्ड कहता है कि पीछे कुछ चीज़ों को लेकर थोड़ी सी उदासी भी रही, थोड़ी सी परेशानी भी रही, आप थोड़ा सा किसी चीज़ को लेकर या आपके पार्टनर परेशान भी रहे। देखिए इसमें लिखा हुआ है प्रोसेसिंग एंड ग्रीविंग लॉस, और यहाँ पे क्लॉक का कार्ड कहता है हो सकता है आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक को थोड़ा सा समय चाहिए था, थोड़ा सा टाइम चाहिए था। और यहाँ पे थ्री ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि शायद फ्यूचर से रिलेटेड एक कंसर्न था, फ्यूचर पे ज़्यादा फोकस किया। तो देखिए इन सभी कार्ड्स को कंबाइन कर कर मैं आपको बताऊं तो हो सकता है कि थोड़ा सा आप दोनों में से किसी एक ने पॉज लिया और करंट सिचुएशन पे पीछे इतना ज़्यादा अटेंशन नहीं दिया और फ्यूचर के बारे में ज़्यादा सोचते रहे, लॉन्ग टर्म प्लानिंग ज़्यादा करते रहे और थोड़ा एक टाइम स्पेस भी आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक चाह रहे थे। नीड टाइम टेक्स टाइम। अब देखिए most of the times relationship में क्या होता है ना, एक जन बहुत जल्दी चीज़ें चाहता है या बहुत जल्दी चीज़ों को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाहता है और दूसरा जन जब उसकी energies के साथ अलाइन नहीं होता है, यानी कि उनको लगता है हमें तो थोड़ा सा टाइम चाहिए, हमें तो थोड़ी सी स्पेस चाहिए, तो relationship में प्रॉब्लम्स की शुरुआत होनी शुरू हो जाती है। तो हो सकता है पीछे आप दोनों के बीच में कुछ ऐसा रहा और हो सकता है इसी वजह से थोड़ी उदासी रही, थोड़ी परेशानी रही। यहाँ पे सन ग्लासेस का कार्ड वॉचिंग, लुकिंग, स्टॉकिंग की बात करता है, तो हो सकता है कि you know किसी तरीके के मसले हुए, किसी तरीके का डिस्टेंस आया और एक दूसरे को दूर दूर से आप दोनों देख रहे थे, या pile two, pile three sorry, आप उनको दूर दूर से देख रहे थे, आप पूरा उनको स्टॉक कर रहे थे, हर उनकी हरकत पे नज़र रख रहे थे। क्वीन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है कि मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ें एक इशू रही, या फिर आप दोनों में से कोई एक बहुत प्रैक्टिकल रियलिस्टिक थे, या कोई फीमेल भी एक रीज़न रह सकती है, क्योंकि देखिए आउटकम के कार्ड में यहाँ पर क्वीन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है, कोई फीमेल भी हो सकता है, उनका इन्फ्लुएंस आपके ऊपर था, आपके पार्टनर के ऊपर था, जिसकी वजह से इश्यूज, मसले आप दोनों के बीच में रहे।
अभी अगर हम देखें हाल फिलहाल तो देखिए थर्ड पार्टी वाली सिचुएशन लग रही है। अभी थर्ड पार्टी कोई भी हो सकती है, आपकी तरफ से कोई आपका लव्ड वन, क्लोज वन हो सकता है, फैमिली मेंबर हो सकता है जिसकी वजह से इश्यूज हो रहे हैं, या आपके लिए कोई अट्रैक्ट हो रहा है। होता है ना कभी-कभी कि हम पार्टनर के लिए पूरे डिवोटेड हैं, डेडिकेटेड हैं, लेकिन कोई इंसान हमारी तरफ अट्रैक्ट हो रहा है, हमसे ज़्यादा इंटरेक्ट कर रहा है और वो पार्टनर को नहीं पसंद आ रहा है। कई बारी हम खुद ही किसी और के लिए एक अट्रैक्शन महसूस करते हैं और ऐसी सी energies आपके पार्टनर की भी हो सकती हैं कि भाई या तो वो किसी की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं या फिर उनके मन में किसी और के लिए आपके अलावा अट्रैक्शन नहीं है लेकिन कोई और उनकी तरफ अट्रैक्ट हो रहा है, या उनके किसी फैमिली मेम्बर, लव्ड वन की बहुत इंटरफेरेंस, इन्वॉल्वमेंट है। तो देखिए जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने कहा यहाँ पर सिडक्शन का कार्ड किसी भी तरीके की एक थर्ड पार्टी सिचुएशन की बात कर रहा है जो कि या तो शुरू हो चुकी है या धीरे-धीरे शुरू हो रही है। और यहाँ पे अनएक्सपेक्टेड का कार्ड कहता है कि शायद आपने पाइल थ्री ये चीज़ कभी एक्सपेक्ट ही नहीं करी थी, आपने कभी सोचा ही नहीं था कि ऐसा भी हो सकता है, पार्टनर you know इस तरीके से भी आ, कर सकते हैं या इस तरीके की भी उनकी energies हो सकती हैं। तो अनएक्सपेक्टेड का कार्ड कहता है कि आपके लिए या आपके पार्टनर के लिए एकदम से अनएक्सपेक्टेड था, इस चीज़ की उम्मीद ही नहीं थी। और इसीलिए शायद यहाँ पर अदरवाइज द स्टार रिवर्स का कार्ड कहता है कि काफ़ी नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड या तो आपका रह रहा है या पार्टनर का रह रहा है या फिर एक नेगेटिविटी इस relationship में रह रही है जहाँ पे आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक लिटरली उम्मीद ही खो चुके हैं कि आगे चल के चीज़ें ठीक होंगी, आगे चल के कुछ बेटर भी हो सकता है, कुछ पॉजिटिव भी हो सकता है। तो एक बहुत ही होपलेस आउटलुक या फिर एक उम्मीद खोने वाली energies आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक की रह रही हैं। अब देखते हैं कि जिस भी टाइम से आप ये रीडिंग देख रहे हैं उसके बाद नेक्स्ट सिक्स टू एट मंथ्स कैसे रहेंगे। यानी कि अगर आप अभी ये रीडिंग देख रहे हैं तो अब से लेकर नेक्स्ट सिक्स टू एट मंथ्स में इस relationship में क्या हो रहा है, फिर हम फाइनल आउटकम भी देखेंगे। और अगर आप साल बाद इस रीडिंग को देख रहे हैं या पाँच साल बाद इस रीडिंग को देख रहे हैं, उस पॉइंट ऑफ टाइम से नेक्स्ट सिक्स मंथ्स आपके relationship में कैसे रहेंगे। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है पैराडाइज। इस कार्ड को पहले पढ़ ही लेते हैं कि क्या लिखा है। Happiness, expansion, joy, playfulness, oneness, enjoying each other. तो देखिए पैराडाइज का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि आप दोनों के बीच में बातचीत हो रही है या फिर आप दोनों के ही मन में एक दूसरे के लिए बहुत लव है और आप दोनों ही एक दूसरे के सोर्स ऑफ हैप्पीनेस हैं। होता है ना जब सामने वाले से बात करते हैं ना तो अच्छा फील करते हैं, खुशी महसूस करते हैं, हैप्पी और जॉयफुल होते हैं, तो वैसी सी energies हैं। लेकिन टू ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कह रहा है relationship बहुत अप एंड डाउन जा रहा है, इन एंड आउट हो रहा है, एक स्टेबिलिटी मुझे नहीं दिख रही है, एक कंसिस्टेंसी आपकी तरफ से या आपके पार्टनर की तरफ से या किसी भी रीज़न की वजह से नहीं इस relationship में रहती हुई दिख रही है। कभी बहुत अच्छा हो जाएगा, कभी एकदम से नेगेटिव फील करेंगे या नहीं उतना ग्रेट फील करेंगे। इन एंड आउट वाली, कभी आपके पार्टनर या फिर आप पूरी तरीके से इस relationship में होंगे, टोटली इन होंगे, कभी आप या आपके पार्टनर गायब हो जाएंगे और हो सकता है कोई डिसीजन, कोई चॉइस लेनी है वो भी नहीं ले पा रहे हैं। तो बहुत in and out, up and down वाली energies, अनस्टेबल energies relationship में रहती हुई दिख रही हैं। कॉफिन का कार्ड कहता है कि किसी लेवल पे चीज़ें एंड होंगी फिर शुरू हो जाएंगी, क्योंकि रिकंसिलिएशन का कार्ड कॉफिन के नीचे कहता है कि आप दोनों की लड़ाई हुई, ऐसा हुआ कि बस अब तो ये relationship ख़त्म, ब्रेकअप हो गया, और फिर आप दोनों का रिकंसिलिएशन हो जाएगा। और यहाँ पे क्लोज गेट का भी कार्ड कहता है कि कहीं ना कहीं बहुत डीपर लेवल के, के लिए जाकर देखें तो relationship कहीं मुझे एंड होता हुआ दिख रहा है, या फिर आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक ने अपने दिल का दरवाज़ा टोटली बंद कर लिया है या फिर बंद करना चाह रहे हैं या इसकी ज़रूरत है। तो देखिए क्लोज गेट एंड कॉफिन का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि किसी लेवल पे relationship एंड होता हुआ दिख रहा है, या फिर मैं ऐसा भी कहूँगी एंड हो गया फिर ठीक हो गया। मेरे पास बहुत सारे रीडिंग्स आती हैं जिसमें मुझे बताते हैं, आप लोग ही बताते हो कि मैम ब्रेकअप चार दिन होता है, फिर बातचीत शुरू हो जाती है, फिर you know चार दिन बड़े अच्छे जाते हैं, फिर लड़ाई हो जाती है। तो इस तरीके की एनर्जी ज़्यादा रहती हुई दिख रही है। और थ्री ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड अगेन बहुत ही क्लियरली थर्ड पार्टी energies की बात करता है, तीसरे इंसान की वजह से इश्यूज, मसले होने की बात करता है, या फिर दूसरा रीज़न हो सकता है कि आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक बहुत ज़्यादा अपने करियर, अपने प्रोफेशनल फ्रंट पे फोकस करना चाहते हैं। तो दो चीज़ों की वजह से relationship में इश्यूज, मसले, प्रॉब्लम्स आती हुई दिख रही हैं। एक तो थर्ड पार्टी, थर्ड पार्टी मैंने बहुत क्लियरली बताया कोई भी हो सकता है, एंड दूसरा मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टेंजेबल चीज़ें, या फिर प्रोफेशनल फ्रंट और करियर। तो नेक्स्ट सिक्स टू एट मंथ्स बहुत ग्रेट नहीं जाते हुए दिख रहे हैं, ऑन ऑन ऑफ चीज़ें होती हुई दिख रही हैं। किसी लेवल पे एंडिंग की तरफ relationship जाता हुआ दिख रहा है। अब अगर हम आउटकम देखें तो फ्रेंडशिप का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है जो भी आप दोनों के बीच में हो, आप दोनों की दोस्ती बरकरार रहेगी। आप दोनों को ऐसा लग सकता है कि भाई प्यार रहे ना रहे, शादी हो ना हो, आगे जाके एक दूसरे के साथ हो ना हो, लेकिन ये जो दोस्ती है ना एक दूसरे के साथ, ये कभी नहीं ख़त्म हो सकती और ये कभी नहीं ख़त्म होगी। तो दोस्ती रहेगी, भले ही बात उतनी हो पाए ना हो पाए। और बहुत सारे फ्रेंड्स बोलते हैं ऐसा कि हम अगर दो साल भी एक दूसरे से बात ना करें ना, जब दो साल के बाद बात करते हैं तो उसी लेवल से चीज़ें शुरू होती हैं जहाँ पे छोड़ा था। तो एक बहुत गहरी दोस्ती रहती हुई दिख रही है। बातचीत कितनी होती है नहीं होती है उसके बारे में मैं बात नहीं कर रही हूँ।
एंड क्वीन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड अगेन बहुत ही क्लियरली कहता है कि कोई फीमेल या तो आपको इन्फ्लुएंस कर रही हैं, आपके पार्टनर को इन्फ्लुएंस कर रही हैं, फीमेल एक रीज़न रहती हुई दिख रही हैं, या फिर आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक बहुत लॉजिकल हो रहे हैं, माइंड से चल रहे हैं, अपने दिल की नहीं सुन रहे हैं, अपने इमोशंस को नहीं कंसिडर कर रहे हैं और इसलिए ये इश्यूज हो रहे हैं। गाइडेंस आप लोगों के लिए वॉयेज है और ये कार्ड कहता है you already have all the answers. तो अगर अभी आपको ऐसा लग रहा है कि मेरे बहुत सारे सवाल हैं जिनके मुझे जवाब नहीं मिल पाए, या फिर you know पर ऐसा क्यों, पर ये क्यों, अब क्या, तो आप थोड़ा सा पॉज करके अपने साथ बैठेंगे तो आपको जवाब मिल जाएंगे। क्योंकि देखिए most of the times deeper level के लिए हमें पता होता है, हमें पता होता है कि जो हम कर रहे हैं वो ठीक नहीं है, या फिर जिस डायरेक्शन में हम जा रहे हैं हमें आगे प्रॉब्लम्स होंगी, हमें आगे परेशानी होंगी, फिर भी हम जाते रहते हैं, फिर भी हम अपने माइंड की नहीं सुनते हैं। माइंड की मैं नहीं कहूँगी, इनर वॉइस की नहीं सुनते हैं, अपनी इंट्यूशन को नहीं फॉलो करते हैं, गट फीलिंग को नहीं फॉलो करते हैं, हम उसको एकदम से शट डाउन कर देते हैं। तो यहाँ पर आपके पास आंसर्स हैं, you already know everything, लेकिन आप बहुत सारी चीज़ों को हो सकता है सुन के अनसुना कर रहे हो, देख के अनदेखा कर रहे हो, तो इसको ज़रूर कंसिडर करें, यानी कि अपनी इनर वॉइस को सुने, अपनी गट फीलिंग को को फॉलो करें और आंसर्स आपको पता है, सिर्फ आप उनको देखना नहीं चाह रहे हो या फिर नहीं देख रहे हो। तो ये था Pile 3 आप लोगों की रीडिंग, और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।